हाई फ्रेंड्स मैं हूँ सीमा और आपका स्वागत है मेरे चैनल क्रिये टीपी दा आटप ननी में मैं बनाती हूँ वीडियो हर संडे तो आटेट क्राफ्ट रिलेटेड वीडियो आपको अगर पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा आज की वीडियो में ओयल पेस्टल से कैसे थ्री फ्रूट्स हम बनाएंगे वो देखेंगे लेकिन हम ये मंदिर घुमने गए थे तो इसका एक छोटा सा फुटेज मैं आड़ कर रही हूँ अगर आपको ये पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा अगर आप रावरकेला से हैं तो आपको पता चल गया होगा ये कौन सा मंदिर है ये हनुमन बतिका में एक त्री सक्ती मंदिर खुला है और ये बहुत सुंदर मंदिर है तो ये हम आगे देखेंगे पहले कंटिनू करते हैं हमारी ड्रॉइंग की तरह तो पहले हम स्ट्रॉबेरी बनाएंगे ओल पेस्टल से तो किस तरह से ड्रॉव करना है वो पहले खा रही हूं साथ मैं मेंसन कर रहे हूं कौन सा कलर यूज कर रहे हूं तो वीडियो स्किप मत किजिएगा नहीं तो आप इंपोर्टन स्टेप्स मिस कर जाएंगे अगर आप पहली बार मेरे चैनल को वीजित कर रहे हैं तो मैं बता दूँ मैं Art and Craft Related वीडियो हर संडे पोस्ट करती हूं अगर आप इंटेस्टर हैं आर्टन क्राफ्ट रिलेटर वीडियो के लिए तो जरूर मेरे स्टैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन प्रेस करिएगा हर वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए मैं आप सबको थैंक्यू करना चाहूंगी कि आप लोगों ने मेरा पिछले वीडियो को बहुत पसंद किया आप लाइक करिए वीडियो को मुझे मोटिवेशन मिलता है इससे अच्छे वीडियो बनाने का अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो जरूर देखिएगा मै के लिए में डेस्के संदौन में लिक डाल दोंगी तो अब हम मेंगो बना रहे हैं इसके लिए जो-जो کलर्स यूज किया है मैंने मेंसर किया है फograp के दो ऑन सा मैंगो बनना है और लिप के लिए मैंने डार ग्रीन लाइट ग्रीन एंड नेमन एलो को यूज किया है मैंगो के बाद हम चेरी बनाएंगे और लास्ट में मंदीर में हमने क्या किया कैसा मंदीर है वो दिखाऊंगी तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा मेरे चैनल पर ओयल पेस्टल से रिलेटर बहुत सारे वीडियो है आप चेक कर सकते हैं चैनल को जरूर विजिट करिएगा अभी हम चेरी बनाएंगे तो देखिए इस तरह से मैंने पहले ड्रॉ कर लिया है और रेड से स्टार्ट कर रही हूँ बाकी सब कलर नीचे मेंसन करती जाओंगी और पेस्टल बच्चों के लिए बहुत अच्छा फ्राक्टिस मेडियम है श्टार्टिंग आप और पेस्टल से करवा सकते हैं उससे बच्चों का लाइट सेडो यह सब अच्छे से फ्राक्टिस होजाता है उसके बाद वह वाटर करलर या फिर अक्रीलिक रिलेटेड वर् तो औल पेस्टल से जरूर प्राक्टिस करवाएगा स्टेम बनाने के लिए मैंने लाइट क्रीन एंड वाइट का यूज किया है लेकिन आप लेमन हेलो भी यूज कर सकते हैं यहाँ पर थोड़ा सा ब्राउन एंड ब्लाक देज सकते हैं लीफ बनाने के लिए मैंने पहले जैसे मैंगो पे बनाया था सेम उसी टाइप का लीफ बनाना है तो इस तरह से हमने थ्री फ्रूट्स आज सीख ली आप कौन सा ट्राई करेंगे मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएगा या फिर आपको कौन सा फ्रूट अच्छा लगा तो चलिए विजिट करते हैं मंदिर यह मंदिर हाइटेक के पास है जो हन्मन बाटिका के दूसरी तरफ चुरोण है उस तरफ तो अभी हम उपर जा रहे हैं देखने के लिए कैसे मंदिर है यह त्री सकती मंदिर है जो अभी भी काम थोड़ा थोड़ा चल रहा है कंप्लीट नहीं हुआ है और अंदर वीडियोग्राफिय अलाव नहीं था फोटो भी उठाना बना था तो मैंने बाहर बाहर तरफ जो दिखा वही सब उठाया है तो बहुत सुंदर मंदिर है आप अंदर जाएंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा बहुत पीसपुल एंवर्मेंट है और दिखिए साइड में इस तरह से कुछ बना हुआ है और फांटेन भी रात में फांटेन या लाइट सब जलते हैं तो हम उतनी देर नहीं रु मैंनु में बताएगा आसा करती हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और मेरे चनल को सब्स्ट्राइब करेगा मैं हर संडे वीडियो डालती हूँ तो जरूर मेरे चनल को विजिट करेगा तैंक्स पॉर वच्छी आसा करती हूँ याँ झाल झाल